सोयबीन की नई फसल आने के बाद सोयबीन के भाव को लेकर काफी अस्मन जस्की स्थिती बनी वी है और अलग-अलग स्थानों पर सोयबीन की कीमतें अलग-अलग ही है सोयबीन की नई फसल आने से कीमतों पर दबा बनता हुआ नजर आ रहा है और सरकार जो सोयबीन का यानि की सोयख खली का आयात कर रही है उससे भी सोयबीन की कीमतों पर असर पड़ा है किसानों को सोयबीन के दाम जो पहले 10,000 के करीब मिल रहे थे वही अब सोयमील का आयात होते ही और नई आवक आते ही धड़ाम हो गए कीमते 10,000 से सीधे 3,000 से 4,000 तक नीचे में आ चुकी है बात करें अगर सोयमील के घरेलू उत्पादन की तो सोयमील के घरेलू उत्पादन को लेकर भी असमंजस्की स्थिती बनी वी है कोई इसका उत्पादन ज्यादा तो कोई कम बता रहा है अब ये तो वक्त ही बताएगा कि सोयमील का उत्पादन कितना है वही जानकारों के अनुसार पिछले साल सोयमील का उत्पादन आट दशमल नौ मिल्येटन देखने को मिला था और इस बात 10溜िय टन के आसपास का उतपादन का अनुमान लगाया गया है वहीं global soybean production बढ़ने का अनुमान है कि soybean सहीद, palm, sunflower उतपादन में बढ़ोतरी हो सकती है इधर global soybean उतपादन बढ़कर 740,000,000 टन पहुँच सकता है जिसके चलते इसमें गिरावट आ सकती है सुएवीन की कीमतों में गिरावट की आशंगा बनी वी है किसान सबसे ज़ाद इस बात से नाराज हैं कि जब उनकी फसल की बिखने की बारी आती है तबी हमेशा क्यों दाम कम हो जाते हैं जब बाजार में सोया तेल और अन्ने खाद तेल की कीमतों के दाम इतने अधिक हैं और अभी भी लगातार बढ़ ही रही हैं तो किसानों की फसल के दाम क्यों नहीं बढ़ते उन्हें क्यों गिरावट का हवाला दे कर कम पैसों में अपनी फसल बेचने पर मजबूर किया जात जबकि वो तो पूरे देश के लिए फसल उगाते हैं अगर बड़ी कमपनिये अपने प्रोडक्स के दाम बढ़ाती हैं तो उन पर कोई भी कुछ नहीं बोलता चाहे कितने भी बढ़ाए हो लेकिन जब किसान थोड़ा कमाने लग जाते हैं और अपना कर्ज चुकता करने ल रहे हैं और किसान अभी भी खाली बैठे हैं सरकार भी दाम बढ़ने से एक्शन में आ जाती है और कुछ ऐसी नीतियां अपनाती है जिससे दाम कम हो जाते हैं किसानों का क्याना है कि सरकार को ऐसा बड़ी कमपनियों के साथ भी करना चाहिए जिससे आम जन को उनके द्वा ऐसा नहीं सुना होगा कि दूद, पेट्रोल डीजल, बिस्कुट के दाम, 10-10 या 20-20 उर्पे कम हो गए किसानों को हमेशा महंगा बीच, महंगी खाद, महंगा पेट्रोल डीजल खरीद कर फसल उगानी पड़ती है तब कोई किसान को नहीं पूछता कि वे अपने घर का खर्चा कैसे चला रहा है, उसके घर में कैसे रोटी पक रही है, पक भी रही है या नहीं, उसने कितने बियाच पर कर्ज लेकर अपनी फसल बोई है लेकिन जब कीमते थोड़ी बढ़ती हैं, सब अचानक से सक्री हो जाते हैं और महंगाई का शौर मचने लगता है अगर वायदा बजारों में इतनी सट्टे बाजी ना हो, तो कीमते इतनी नहीं बढ़ेंगी, कीमतों पर काबू रहेगा क्योंकि सट्टे बाज अपना मुनाफ़ा लेकर निकल जाते हैं, और जब किसानों की बारी आती है, तब दाम हमेशा कैसे ना कैसे करके कम किये जाते हैं वायदा बजारों में सट्टे बाजी होने से, कीमतों में कभी तेजी तो कभी मंदी आती रहती है वायदा में किसी भी कमूरिटी में पैसा लगा कर उसके दाम बढ़ाए जा सकते हैं और पैसा निकाल कर किसी भी वब दाम गिराए भी जा सकते हैं यही सोयवीन के साथ भी हुआ है जिससे किसान काफी जादा गुस्से में है कई जगाओं पर किसानों ने अपनी सोयवीन की मौसम से बरवाद हुई फसल पर ट्रेक्टर भी चला दिया है जिससे वे अगली फसल की बुवाई कर सके अब ऐसे में मजबूर किसान भला क्या ही करेगा